Hello student, welcome back. Reasoning for BHU 2020 की सीरीज में ये लेसन फोर रैंकिंग टेस्ट का पार्ट सेकंड है। इससे पहले तीन चैप्टर पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने उसे नहीं देखा तो उसका मैंने एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दिया है चैनल पर, वहाँ से आप विजिट करके उसे देख सकते हैं। इसे प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं रोहित वर्मा। तो चलिए क्वेश्चन पर चलते हैं। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर रेगुलर एक क्वालिटी कंटेंट मिलेगा आपको। ये नहीं कि बस आए एक क्वेश्चन लेके बेवकूफ़ बना के चले गए, ऐसा कोई काम नहीं है। आप अगर यहाँ से पढ़ेंगे तो आराम से आप 25 का 25 क्वेश्चन करके आएंगे, ये गारंटी है। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है। इससे पहले मैंने जो फर्स्ट पार्ट बनाया था, अगर आप उसे नहीं देखे तो उसे देख लीजिए, क्योंकि उसमें मैंने बेसिक क्लियर किया है और उसका जो टाइप फर्स्ट और टाइप सेकंड है उसे क्लियर किया है। क्योंकि टाइप थर्ड और फोर्थ अगर आपको सॉल्व करना तो फर्स्ट और सेकंड आपको आना चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये फिर बाद में क्वेश्चन वहीं पहुंचता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए इसमें लिखा है, बालकों की एक पंक्ति में यदि अमित जो कि बाएं से दसवां है और विनी जो कि दाएं से नौवां है अपने स्थानों को आपस में बदल लेते हैं तो अमित बाएं से पंद्रहवां हो जाता है। बताइए कि पूरी पंक्ति में कितने बालक हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन है और ये bhu का क्वेश्चन है। ठीक है, bhu में आया हुआ क्वेश्चन है। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए ये मान लीजिए पूरी पंक्ति है जिसमें अमित जो है बाएं से दसवां है। ठीक है, इसके बाद बिनी जो दाएं से नौवां है, बिनी जो दाएं से नौवां है। इसके बाद क्या कह रहा है कि यदि ये आपस में अपना स्थान बदल लें, ठीक है, अपना स्थान बदल लें तो अमित बाएं से पंद्रहवां हो जाता है। यानी कि जो अमित अभी यहाँ पर है वो बाएं से किस स्थान पर पहुंच जाएगा, यहाँ पर। ठीक है, पंद्रहवें स्थान पर अमित। ठीक है, क्यों? जब ये बिनी जो है यहाँ आ जाएगा अमित के पास और अमित जो है बिनी के स्थान पर चला जाएगा, तो अमित जो है बाएं से पंद्रहवें स्थान पर पहुंच जाएंगे। ठीक है, अब बताना है कि पूरी पंक्ति में कितने बालक हैं। अगर आप क्वेश्चन फर्स्ट टाइप का पढ़े हैं तो उसमें मैंने बताया था कि कोई अगर पंक्ति है उसमें किसी एक व्यक्ति का दोनों तरफ से स्थान दिया है तो आप बहुत ही आसानी से बता सकते हैं कि पंक्ति में कितने लड़के हैं। ठीक है, तो अभी अगर आप ध्यान से देखें, अगर ये मान लीजिए पूरी की पूरी पंक्ति है तो इसमें अमित जो है बाएं से पंद्रहवें स्थान पर है और दाएं से नौवें स्थान पर है। क्यों? क्योंकि ये विनी के स्थान पर ही तो आया है और विनी जो है दाएं से नौवें स्थान पर था। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, नया क्वेश्चन क्या बन गया, ये फर्स्ट टाइप का बन गया कि अमित बाएं से पंद्रहवें स्थान पर और दाएं से नौवें स्थान पर है, तो पंक्ति में कुल कितने बालक हैं ये बताना है। तो ऐसे में क्या किया जाता है, दोनों को ऐड करना और एक माइनस करना, यानी कि पंद्रह प्लस नौ माइनस वन, ठीक है, तो इसका कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, पंद्रह नौ चौबीस और एक घटाएंगे तेईस, ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। देखो अब मैं एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ। देखिए इसमें क्या करना है, ऐसे बालक या स्टूडेंट जो भी हैं जिनका दो बार स्थान दिया गया है, जैसे यहाँ पर अमित है, इसका एक बार बाएं से दसवां दिया गया है और एक बार बाएं से पंद्रहवां दिया गया है। जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिले जिसका दो बार स्थान दिया गया है, उसमें जो बड़ा वाला है मतलब पंद्रहवां, ठीक है, जो भी बड़ा हो, पंद्रह हो अट्ठारह जो भी हो, वो लेना है, प्लस दूसरे वाले का स्थान लेना है, यानी कि बिनी का नौवां स्थान, ठीक है, दोनों को जोड़ लेना है और एक घटा लेना, आपका आंसर तुरंत आ जाएगा, कुछ भी नहीं करना, ठीक है। क्या करना है, जिसका दो बार दिया गया है उसमें जो बड़ा है वो वाला और प्लस दूसरे का यानी कि विनी का वो स्थान, दोनों को ऐड करना, एक माइनस करना, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर। चलिए देखिए इसमें क्या है, फिर से वैसा ही क्वेश्चन है। विद्यार्थियों की एक पंक्ति में रमेश प्रारंभ से दसवां तथा सुरेश अंत से पंद्रहवां हो जाता है। यदि दोनों आपस में अपना स्थान परिवर्तित कर लें तो रमेश प्रारंभ से पच्चीसवां हो जाता है। उस पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी, मैंने क्या बताया, ऐसा स्टूडेंट विद्यार्थी जिसका दो स्थान दिया गया है उसमें कौन है, रमेश, ठीक है। रमेश का एक बार क्या है, दसवां दिया गया है, एक बार पच्चीसवां, तो इसमें जो अधिक है क्या है, पच्चीस, इसे प्लस किसके साथ, जो दूसरा स्टूडेंट है यानी कि सुरेश, उसका कौन सा स्थान है, पंद्रहवां, दोनों को ऐड कर लेना है, तो कितना हो गया चालीस। इसके बाद एक घटा लेना है, एक घटा लेना है और यही हो जाएगा आपका आंसर। देखिए कितना शॉर्ट तरीके से आपको समझ में आ गया, एकदम क्लियर हो गया। तो इसी बात पे लाइक करिए। चलिए अगला क्वेश्चन, अजय जो एक परीक्षा उत्तीर्ण के बीच ऊपर से सोलहवें तथा नीचे से उनतीसवें स्थान पर, छह लड़के ने प्रतियोगिता में भाग नहीं लिया, पांच लड़के विफल रहे, कक्षा में कुल कितने स्टूडेंट हैं। देखिए ये फर्स्ट टाइप का ही क्वेश्चन है, बस इसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया गया। कैसे, ध्यान दीजिए। क्या कह रहा है, अजय जो कि एक परीक्षा उत्तीर्ण में ऊपर से सोलहवें तथा नीचे से उनतीसवें स्थान पर है, तो जितने लोग उत्तीर्ण हुए हैं उसमें अगर इसे नीचे से ऊपर से देखें तो सोलहवें और इधर से देखें तो उनतीसवें स्थान पर, यानी कि अगर हम कुल उत्तीर्ण लोगों की संख्या देखें ठीक है, तो ये कितनी हो जाएगी, दोनों को जोड़ लीजिए, कितना आया पैंतालीस और एक घटा लीजिए, कितना हुआ चौवालीस। ये फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन है, आपको पता है, ठीक है। तो इतने तो हो गए उत्तीर्ण। फिर कह रहा है कि छः लड़कों ने प्रतियोगिता में भाग नहीं लिया और पांच लड़के विफल रहे, यानी कि उत्तीर्ण नहीं हो पाए। तो छः और पाँच ये कितने हो गए ग्यारह, तो ये इसमें ऐड करना है, ठीक है। अगर कक्षा के कुल लड़कों की संख्या बतानी है तो ये तो चौवालीस हो गए जो उत्तीर्ण हैं, और ये छः जो परीक्षा में सम्मिलित ही नहीं हुए, और ये पाँच जो फेल हो गए, ठीक है। तो छः और पाँच ग्यारह और चौवालीस, ठीक है, कितना हो गया पचपन। ये हो गया आपका आंसर। तो क्लास में कुल स्टूडेंट कितने हैं फिफ्टी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लड़कों की एक पंक्ति में अमन अपने ऊपर से बारहवें स्थान पर तथा बमन नीचे से अट्ठारहवें स्थान पर है। यदि अमन तथा बमन के मध्य छह लड़के हैं तो पंक्ति में अधिकतम कितने लड़के हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए, क्योंकि अगर bhu का जो लेवल है अगर थोड़ा सा बढ़ाते हैं तो इस टाइप के क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना है, बहुत ही आसान है, ध्यान से देखिएगा। जब भी बोला जाता है कि एक पंक्ति है, इसमें अमन जो है प्रारंभ से कितने स्थान पर है, बारहवें स्थान पर है, और बमन अंत से अट्ठारहवें स्थान पर है, ठीक है। और इन दोनों के मध्य छह लड़के हैं, तो इसका सिंपल सा आंसर हो जाएगा, इन तीनों को जोड़ दो, ठीक है, यानी कि बारह प्लस छः और प्लस अट्ठारह, तो आंसर कितना आएगा थर्टी सिक्स। ये हो जाएगा आपका आंसर। लेकिन इसका एक आंसर और आएगा जब यहाँ पर अधिकतम ना लिखा हो, ठीक है। कैसे, ध्यान से देखिएगा, इसे मैं थोड़ा सा हटाता हूँ। देखिए जब बोला जाता है कि जो बमन है वो अंत से अट्ठारहवें स्थान पर है और इन दोनों के मध्य, अमन और बमन के मध्य छह लड़के हैं, बहुत ध्यान से इस कॉन्सेप्ट को समझिएगा। तो दो कंडीशन बनती है, एक तो ये जो छह लड़के हैं इधर भी हो सकते हैं, ठीक है, ये छह लड़के यहाँ भी हो सकते हैं और यहाँ अमन हो सकता है, या फिर ये छह लड़के यहाँ हो सकते हैं और अमन यहाँ हो सकता है, ठीक है। तो दूसरी वाली कंडीशन को आप ध्यान से देखिए, जब अमन यहाँ रहेगा तो अमन प्रारंभ से बारहवें स्थान पर है, ठीक है, और बमन जो है अंत से अट्ठारहवें स्थान पर है, और इन दोनों के मध्य छः लड़के हैं। बात क्लियर हो रही? तो अभी ये नई लाइन क्या बन गई, ये वाली, ये पूरी पंक्ति है जिसमें अमन प्रारंभ से बारहवें स्थान पर और बमन अंत से अट्ठारहवें स्थान पर है, इन दोनों के मध्य छः लड़के हैं। तो ऐसी कंडीशन में लड़कों की संख्या क्या हो जाती, कम हो जाती है, ठीक है। कम लड़कों में ही ये पूरी की पूरी कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है, ठीक है। तो ऐसे में आंसर कितना आएगा वो समझ लीजिए, ठीक है। देखिए अगर ये टोटल छः लड़के हैं, ठीक है, ये छः हो गया और एक ये अमन सात और बमन आठ, ठीक है, और ये टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक बारह है, ठीक है, और यहाँ तक आपने क्या निकाला कि आठ है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर कितने लड़के होंगे, ठीक है, एक मिनट, यहाँ पर कितने लड़के होंगे, वो होंगे चार, ठीक है, क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक कुल कितने हो गए, आठ हो गए, और ये टोटल कितना है, बारह है, तो यहाँ जो बचेंगे वो कितना बचेगा, चार बचेगा, ठीक है। तो अट्ठारह ये हो गया यहाँ से लेकर यहाँ तक और चार ये, तो कितना हो गया टोटल बाईस लड़के। ये भी एक आंसर आता है, लेकिन ये बहुत ही ट्रिकी हो जाता है। इसका मैं एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ आपको क्या करना है। देखिए आपको कुछ भी नहीं करना है, बस जो भी बीच में लड़कों की संख्या दी गई है, ठीक है, कितना दिया है छः, उसमें आपको दो ऐड करना है। क्यों करना है, एक बमन के लिए जो और एक अमन के लिए, ठीक है, दो ऐड करना है, कितना हो गया आठ। अब इसे जो भी इसमें छोटी संख्या है, जैसे यहाँ पर एक बारह है और एक अट्ठारह है, ठीक है, तो जो छोटा है बारह उसमें से घटा लेना है, ठीक है, तो बारह से आठ घटाएंगे तो कितना बचेगा चार, ठीक है, इसी को बड़ी संख्या में जोड़ देना है, बस आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। फिर से समझिए ध्यान से, एकदम मैं क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा, बहुत ही ध्यान से समझिएगा। आपको क्या करना है, तीन चीज़ आपको दिया गया है, एक जो बीच में है वो छः है, और एक बारह है और एक अट्ठारह है, ठीक है। तो जो बीच में संख्या दी गई है उसमें दो जोड़ना है, आठ हो गया, इसे इन दोनों में से जो भी छोटा है उसमें से घटा लेना है, ठीक है, यानी कि बारह छोटा है तो इसमें से घटा लेंगे आठ को, तो कितना बचा चार। अब इस चार को इस बड़ी वाले में जोड़ लेना है और आपका आंसर आपके सामने, ठीक है।
I hope clear हो गया होगा। तो एक आंसर तो आता है, तीनों को ऐड कर लीजिए, यानी कि बारह, छः और अट्ठारह, तीनों को जोड़ लिए कितना आया छत्तीस। और दूसरा आंसर कैसे आएगा वो मैं डिस्कस कर दिया, ठीक है। I hope एकदम क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट में करिए, मैं फिर से बता दूंगा, ठीक है। ए, ये देखो नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन है। ए डी से नाटा है परंतु सी से लंबा है, डी बी से नाटा है परंतु ए से लंबा है, ई ए से नाटा है परंतु सी से लंबा है, तो सबसे लंबे दो कौन है, ठीक है। तो जो लंबा है उसे हम ऊपर लिखेंगे और जो नाटा या छोटा है उसे हम नीचे लिखेंगे। कैसे, ध्यान से देखिए। जब पहली लाइन में क्या बोल रहा है, ए डी से नाटा है, यानी कि डी लंबा है तो डी ऊपर रहेगा और ए होगा नीचे। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, जब भी डी और ए लिखें तो इनके बीच में कुछ जगह जरूर छोड़ दें, जिससे कि अगर बाद में किसी और व्यक्ति को ऐड करना हो तो हम आराम से लिख सकें, उसे हमें हटाना ना पड़े बार बार, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद कह रहा है देखो ए डी से नाटा है, यानी कि डी से छोटा है परंतु सी से लंबा है, यानी कि सी ए से नीचे है, ठीक है, तो सी यहाँ लिख लिए, क्लियर। इसके बाद कह रहा है कि डी बी से नाटा है, बी से नाटा है, यानी कि बी डी के भी ऊपर होगा, तो बी यहाँ लिख लिए। डी बी से नाटा है परंतु ए से लंबा है, तो ये पहले ही लिखा है। इसके बाद ई ए से नाटा है, यानी कि ई जो होगा ए से नीचे होगा परंतु सी से लंबा है और सी के ऊपर होगा, तो ई जो होगा ए के नीचे और सी के ऊपर, यहाँ हो गया, क्लियर। अब पूछ रहा है तो सबसे लंबे दो कौन है, तो ऊपर के दो जो होंगे वो आपके आंसर होंगे। तो ऑप्शन कौन सा है, बी और डी, ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो I hope video अच्छी लगी होगी। इसी तरीके से और नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार।